हेलो जीनियस लोग, आइए करते हैं ज्ञान का भोग। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं त्रिकोणमिति चैप्टर जो था हमारा, उसके आगे वाला चैप्टर मतलब त्रिकोणमितीय के कुछ अनुप्रयोग, जो हमारा चैप्टर है some applications of trigonometry. Some applications of trigonometry. इससे पहले अगर आपको उस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी सवाल नहीं आया हो या फिर किसी भी चैप्टर से कोई सवाल ना आया हो तो आप क्या कर सकते हैं, मुझे जाके डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके मेरे फेसबुक पेज पे आप मुझे वो सवाल भेज सकते हैं या फिर कमेंट करके भी मुझे वो सवाल बता सकते हैं, तो मैं आपको सॉल्यूशन भेज दूंगा या फिर सॉल्यूशन की वीडियो बना दूंगा। अब आइए हमारे टॉपिक पे आते हैं, त्रिकोणमितीय के कुछ अनुप्रयोग, Some_Applications_of_Trigonometry। अब देखिए अनुप्रयोग, अनुप्रयोग से क्या निकला शब्द प्रयोग, एप्लीकेशन से अप्लाई, मतलब trigonometry कहाँ कहाँ अप्लाई होती है, यही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो जब मैंने आपको trigonometry का चैप्टर पढ़ाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि trigonometry का यूज़ हम कहाँ करते हैं, पृथ्वी से तारों और ग्रहों के बीच की जो दूरी है उसे मापने में हम इसका प्रयोग करते हैं। अब देखिए इसके कुछ और भी प्रयोग हैं, जैसे कि ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में trigonometry का बहुत यूज़ होता है, ठीक है। जैसे कि जो मानचित्र होता है आपका मैप, उसे बनाने में और देशांतर और अक्षांश मतलब लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड में भी इसका यूज़ होता है। किस लिए? किसी भी द्वीप, किसी भी आइलैंड की जो स्थिति है मैप पे, उसे ज्ञात करने में। ये मैं आपको भूगोल मतलब ज्योग्राफी जब पढ़ाऊँगा, इसे मैं ज्योग्राफी जब पढ़ाऊँगा तब बताऊँगा आपको, ठीक है। अभी इतना याद रखिए कि कहाँ कहाँ पे होता है मैप में, और पृथ्वी से तारों और ग्रहों के बीच की जो दूरी है उसे ज्ञात करने में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक शब्द लिखा है थियोडोलाइट। थियोडोलाइट ये क्या होता है? देखिए ये एक यंत्र है। ये क्या है? एक यंत्र है, एक मशीन है। थियोडोलाइट एक तरह का टेलीस्कोप होता है जो कि त्रिकोणमिति के जो रूल्स हैं, trigonometry के जो रूल्स हैं उस पर बेस्ड होता है, त्रिकोणमिति के जो नियम हैं उन पे आधारित होता है। अब देखिए जॉर्ज एवरेस्ट, जॉर्ज एवरेस्ट का नाम आपने सुना होगा, ठीक है। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने विश्व के सबसे ऊंचे पर्वत की खोज की थी, ठीक है। और वो किस उपकरण से की थी? थियोडोलाइट से। थियोडोलाइट से। इसी से उन्होंने उस यंत्र की खोज की थी, इसीलिए उस पर्वत का नाम क्या हो गया? Mount Everest. Mount Everest किसने की थी खोज? जॉर्ज एवरेस्ट ने, इसलिए उसका नाम हो गया माउंट एवरेस्ट, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे थियोडोलाइट क्या होता है, trigonometry के रूल्स पर आधारित होता है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ खड़े हैं, ठीक है, और यहाँ पे एक बिल्डिंग है, यहाँ पे एक बिल्डिंग है, ठीक, और आप यहाँ से थियोडोलाइट से इस बिल्डिंग को देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ समतल से, तो यहाँ से आप देखते हैं, तो ये जो दूरी है, ये जो दूरी है इसे आप माप लेते हैं किसकी मदद से, थियोडोलाइट से, ठीक। अब ये कैसे मापा जाता है यही मैं आपको बताने वाला हूँ ऊंचाई और दूरी में। ऊंचाई और दूरी मतलब त्रिकोणमिति का एक अनुप्रयोग है, एप्लीकेशन ऑफ trigonometry है एक, क्या, ऊंचाई और दूरी, ठीक, जिससे हम यहाँ की ऊंचाई याद कर सकते हैं, ठीक है। मैंने बता दिया थियोडोलाइट क्या करता है, किसी भी चीज़ की ऊंचाई ज्ञात करता है, हाइट एंड डिस्टेंस, ऊंचाई और दूरी। तो आइए देखते हैं इसे, ऊंचाई और दूरी। ऊंचाई और दूरी ये जो एक त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग है, इसे हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। और भी त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग होते हैं लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है। तो चलिए इसे देखते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल से आपको बताता हूँ। अब इसे समझने के लिए हम मीनार का एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम कोई और एग्जाम्पल लेते हैं। तो आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े टावर्स होते हैं सिग्नल के, मोबाइल सिग्नल्स के बड़े-बड़े टावर्स होते हैं, ठीक। उन पे क्या होता है, एक लाल कलर की, रेड कलर की लाइट होती है, रेड कलर की लाइट होती है। अब ये लाइट क्यों लगी है, इसे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। और आप जो हैं वो यहाँ पे खड़े हैं, यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, यहाँ पे आप खड़े हैं और आप इसे देख रहे हैं, इस रेड लाइट को देख रहे हैं। तो आपने देखा, तो आपकी आंखों ने इस रेड लाइट को देखा, ठीक। अब यहाँ से एक समतल क्षैतिज स्तर ड्रॉ कर देते हैं। अब देखिए इसे मैंने कह दिया A B C D E, ठीक। अब ये क्या है, ये, ये इस सिग्नल टावर की ऊंचाई है। ये क्या है, इस सिग्नल टावर की ऊंचाई। ये क्या है, बी डी, बी डी। और देखिए आपकी आंखें इस रेड लाइट को देख रही हैं और आंखों से मैंने एक क्षैतिज स्तर, क्षैतिज स्तर बना दिया, ठीक है, खींच दिया। तो यहाँ से जो कोण बन रहा है, जो कोण बन रहा है उसे हम क्या कहते हैं, angle of elevation, angle of elevation, उन्नयन कोण, उन्नयन कोण, उन्नयन कोण, उन्नयन कोण। और ये क्या है, इस लाइन को हम क्या कहते हैं, line of sight, line of sight, लाइन ऑफ साइट मतलब दृष्टि रेखा, ठीक। तो ये क्या होता है, Angle_of_elevation. जब आप नीचे हैं और आप ऊपर देख रहे हैं तो ये जो एंगल बन रहा है आपकी आंखों से क्षैतिज स्तर पे, वो क्या है, Angle_of_elevation, ठीक। आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो में हम समझेंगे angle_of_depression मतलब अवनमन कोण, और उसके आगे जो टॉपिक है उससे समझेंगे। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।